हेलो गाइस तो कैसे हैं आप सब मैं हूँ फ्रोज आज में लेकिया है अपनी यूट्यूब चनल की नए वीडियो तो गाइस आज की अपनी वीडियो में आप सबको बताऊंगा कि बबिन में धागा कैसे बढ़ आता है तो आप सब देखिए गाइस और ऐसे सिंपल तरीके से आप लोग ठीक सकते हैं बबिन में आशानी से धागा बरना तो पहले स्टप आप सबको बबिन का वो ले लेना है और इसमें थोड़ा सा पहले फिल कर लेना उसकी बाद आप मशीन के जहां चकरी लगी होती है उस साइड में जाएंगी वहां पे एक फिट करने वाला आशा अ लुँष्ट शेट हो चुका है या अप पहले देख लिए कि सट वा है कि नहीं हुआ है उसके बार आप चला के देख लिए कि बबिन में मतलब तागह जा रहा या नहें जा रहा है कि बनलय औ Almost Sniap इसको प्रेस करना है उसके बाद उम्लों को मसीन चलाना है जिसे जिसे मसीन चलाएंगे उसमें इसको ड्राइबर लेकि उसके बीच में रखके उसके उपर चक्री के जो चक्री चली गोल-गोल उसके उपर से रखके एक तरह यह है ऐसे पर भर सकते हैं लेकिन यह नया चीज जाएंगे एक मसीन में ही है आप मसीन में इसे डालेंगे उसके बाद उसको प्रेश करेंगे और निजे से मसीन चलाते रहेंगे और उसके प्रेश करते लेंगे उंगली से पाउस करते लेंगे उसके बाद वो अपने आख फिलोता जाएगा हैं घूंच तो गईज देखो बबिन में धागा भर रहा है तो इसके बाद अभी भर जाए गा यह देखो बज भन नहीं वाला है थोड़ा साथ बाके वसके दिए लोग यह भर चुका है लग जागा उसके बाद हम लोग तो इसको बविन में फिट कर देंगे और फिर नीचे जहां यह लगता है वहां पर मसीन के नीचे हम लोग लेके जाएंगे और वहीं पर लगा देंगे और गाइस सुन लिजिए मतलब जब भी आप लगाएंगे बविन तो एक टक से मतलब आवाज आना चाहिए मतलब कट से और आवाज आना चाहिए तभी आपका बविन इतम अच्छे से फिट हो पाया है अगर यह आवाज नहीं आ पाया है तो आपने वीडियो को लाइक करिए जब्सक्राइब करिए